ये एज सच जो है वो कॉन्सेप्ट्स के अंदर नहीं दे रखा। Law of conservation of energy जो है वो इसको हम लोग प्रूव करने वाले हैं, नॉट प्रूव करने वाले, दिस इज लॉ, लॉ का कोई प्रूफ नहीं होता, उसको हम लोग डिराइव करके दिखाने वाले हैं कि law of conservation of energy जो है वो किस पर्टिकुलर तरीके से जो है वो वैलिडिटी अपनी शो कर रहा है। तो यहाँ पे मैं जो एक केस पर्टिकुलर लेके चल रहा हूँ वो ये लेके चल रहा हूँ कि ऑब्जेक्ट जो है वो एक सर्टेन हाइट पे प्रेजेंट है, ए हाइट पे, वहाँ से ऑब्जेक्ट को जो है वो नीचे फॉल कराया गया। तो हम यहाँ पे अंडरस्टैंड करेंगे कि कैसे जो है वो energy एट ए और energy एट बी और energy एट सी जो है वो एक दूसरे के एकदम बराबर जो है वो हम लोगों के पास जो है वो होंगे। ये हम लोग जो है वो अब प्रूव करने वाले हैं। तो इसको law of conservation of mechanical energy का कॉन्सेप्ट जो है वो आप समझ लीजिए। तो मैं सबसे पहले ए पॉइंट की यहाँ पे बात करने वाला हूँ, ठीक है। तो ए पॉइंट के ऊपर जो है वो देखो ऑब्जेक्ट जो है वो यहाँ पड़ा है, रुका हुआ है, अभी फॉल करना इसने शुरू नहीं किया। तो यहाँ पे देखो ए पॉइंट की अगर बात की जाए तो kinetic energy हम लोगों के पास ए पॉइंट पे कितनी है, जीरो है, क्योंकि ऑब्जेक्ट इनिशियली रेस्ट पे है। और अगर मैं बात करूं potential energy की, तो potential energy इस पॉइंट पे जो है वो हम लोगों के पास कितनी है, एम जी एच जो है वो potential energy इस पर्टिकुलर पॉइंट पे जो है वो इसकी होगी। क्यों? क्योंकि energy of a body due to its position is known as potential energy. अब इसकी पोजीशन एच हाइट ऊपर है ग्राउंड से, तो एच हाइट ऊपर अगर ग्राउंड से है तो एम जी एच जो है वो हम लोगों के पास इसकी potential energy जो है वो होने वाली है। तो अगर मैं टोटल energy ए पॉइंट पे बात करूं mechanical energy की, तो अभी हमने देखा कि mechanical energy सम है किस चीज का, पोटेंशियल और काइनेटिक का। तो पोटेंशियल और काइनेटिक का अगर मैं सम की बात करूं तो इस सम को करके मेरे पास energy at point A is equal to M G H जो है वो हम लोगों के पास यहां पे आ गया। तो ये ए पॉइंट पे energy जो है वो हमारे पास होगी। दूसरी अगर मैं बात करूं बी पॉइंट पे, तो यहां पे देखो energy at B, energy at B, अब बी के ऊपर जो है वो हम लोगों के पास क्या है, potential energy भी प्रेजेंट है, प्लस हम लोगों के पास kinetic energy भी प्रेजेंट है। तो अगर मैं बी पॉइंट पे potential energy की बात करूं तो potential energy is the energy of a body due to its height. अब यहाँ पे हाइट कितनी है, देखो एक चीज यहाँ पे आपको अंडरस्टैंड करनी पड़ेगी, वो ये कि x ये नीचे गिरा, h ये टोटल था, तो ये पर्टिकुलर हाइट मेरे पास h माइनस एक्स जो है वो होने वाली है। तो यहाँ पे ये वाली वैल्यू जो है वो मेरे पास h माइनस एक्स जो है वो हो जाएगी। और अगर मैं इसी पर्टिकुलर पॉइंट पे kinetic energy की बात करूं तो kinetic energy निकालने के लिए ना अपने को वेलोसिटी चाहिए। वेलोसिटी बी पॉइंट पे जो है वो कैसे निकलेगी, तो देखो अगर मैं ए पॉइंट पे इनिशियल वेलोसिटी की बात करूं तो वो जीरो है, वेलोसिटी एट बी पॉइंट जो है वो मेरे को निकालनी है, ठीक है ना। तो फॉर्मूला क्या लगेगा, v square minus u square is equal to क्या, टू ए एस। तो v स्क्वायर माइनस जीरो का स्क्वायर ए पॉइंट पे, ये बी पॉइंट पे, is equal to two into g into H कितना है यहाँ पे इस पर्टिकुलर जगह पे, हाइट कितनी फॉल हुई है, एक्स डिस्टेंस जो है वो फॉल हुई है। तो we square की वैल्यू मेरे पास किसके बराबर आ गई, टू जी एक्स के बराबर आ गई। तो यहां से अगर मैं kinetic energy निकालूंगा तो kinetic energy का जो फॉर्मूला आएगा that is half M V square. तो kinetic energy अगर हाफ एम वी स्क्वायर आ रहा है तो we square की अगर मैं वैल्यू पुट करूं तो हाफ एम इंटू में टू जी एक्स, ये टू से टू कटा तो ये वैल्यू किसके बराबर आ गई, एम जी एक्स के बराबर जो है वो हमारे पास kinetic energy आ गई। तो यहाँ पे kinetic energy किसके बराबर होगी, एम जी एक्स के बराबर होगी, ठीक है। अब आप एक चीज ध्यान से देखो जरा, अगर मैं इन दोनों वैल्यूज को ऐड करूंगा ना, मतलब अगर मेरे को टोटल energy जो है वो बी पॉइंट पे निकालनी है तो टोटल energy बी पॉइंट पे क्या होगी, इस बी पॉइंट पे potential energy plus B point पे जो है वो क्या, kinetic energy. अब energy एट बी पॉइंट जो है potential energy कितनी है, एम जी, अब मैं इसको ना खोल देता हूं, H minus M G X plus साथ में ये क्या, एम जी साथ में क्या एक्स, ये दोनों कटे और energy एट बी पॉइंट मेरे पास देख लो बेटा जी कितनी आ गई, एम जी एच के बराबर ही आ गई। तो इसका मतलब क्या हुआ कि energy एट बी और energy एट ए जो है वो हम लोगों के पास जो है वो बिल्कुल बराबर जो है वो पर्टिकुलर वैल्यूज को जो है वो हमारे पास शो कर रहा है। अब क्वेश्चन ये आता है कि M G H energy A पे आ रही है, M G H energy B पे आ रही है। आप ना इसको यहां तक नोट कर लो क्योंकि मैं नेक्स्ट जो है वो इसको साफ करके फिर जो है वो लिखूंगा सी पॉइंट की energy की डेरिवेशन जो है। आप एक बार अपने पास जो है वो इसको अच्छे से डायग्राम तो मैं यही रहने दूंगा, बाकी आप सारा नोट कर लो, ठीक है। फिर मैं energy एट सी पॉइंट जो है वो आपको निकाल के बताता हूं। बस याद रखो कि mechanical energies का जो सम है वो kinetic energies plus potential energies के बराबर जो है वो हम लोगों के पास होता है। तो मैं इसको हटा रहा हूं। अब मैं आपको बताता हूं कि energy एट सी पॉइंट जो है वो कैसे निकलेगा। देखो सी पॉइंट पे आके बॉडी यहां गिर गई, तो ऐसे केसेस के अंदर जो potential energy है वो जीरो होगी और जो kinetic energy है उसको निकालना है। अब यहां पे देखो इनिशियल वेलोसिटी कितनी थी, जीरो थी इस पर्टिकुलर पॉइंट पे। ऑब्जेक्ट की फाइनल वेलोसिटी मेरे को जो है वो निकालनी है सी पॉइंट पे। फॉर्मूला क्या है, v square minus u square is two g, पूरी हाइट फॉल कर रहा है एच, तो वी स्क्वायर की वैल्यू क्या होगी, टू जी एच होगी, ठीक है। Half m v c square, ये वी सी की वैल्यू ही है, ठीक है, ये ए हो गया, ये ए वाली वैल्यू है, ठीक है। तो इसकी वैल्यू कितनी होगी, हाफ इंटू में टू जी एच होगी, हाफ से हाफ कटा तो सॉरी यहां पे एम भी आएगा हाफ, तो यहां से मल्टीप्लाई करके इसकी वैल्यू कितनी आ गई, एम जी एच आ गई। तो एक चीज यहां पे देखने को मिल गई कि kinetic energy की वैल्यू कितनी होगी, एम जी एच होगी। अगर मैं energy एट सी पॉइंट निकालूं तो energy at C point is potential energy plus साथ में kinetic energy, तो zero plus M G H, तो zero plus M G H किसके बराबर आ गया, मेरे पास एम जी एच के बराबर आ गया। तो यार एक चीज आप देखो, आप कहीं पे भी हो पूरी की पूरी जर्नी के अंदर जो टोटल mechanical energy है वो हम लोगों के पास बिल्कुल कंजर्व्ड जो है वो होती है। और तीनों पॉइंट्स पे, चाहे आप ए पे निकाल लो, बी पे निकाल लो या सी पे निकाल लो, दोनों potential energies और kinetic energies का जो सम है वो हम लोगों के पास सिर्फ और सिर्फ एक ही वैल्यू को शो कर रहा है and that particular value is M G H. दरअसल बेसिकली इसमें हो क्या रहा है, देखो ए पॉइंट पे सिर्फ potential energy है, जैसे ही ऑब्जेक्ट ने नीचे जो है वो फॉल करना शुरू किया तो potential energy अब kinetic energy में बदल रही है और ऑब्जेक्ट जो है वो तेजी से मूव कर रहा है और धीरे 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 हाइट जो है वो इसकी रिड्यूस होकर यहां होगी। तो इस पर्टिकुलर टाइम पे when it just hits the ground, just before it hits the ground, तब इसके अंदर सिर्फ और सिर्फ जो है हाइट इसकी ऑलमोस्ट जीरो हो चुकी होगी और सिर्फ और सिर्फ कौन सी energy जो है वो प्रेजेंट होगी, kinetic energy जो है वो प्रेजेंट होगी। तो इस पर्टिकुलर केस के अंदर energy का फॉर्मेशन एक फॉर्म से दूसरी फॉर्म में जो है वो ट्रांसफॉर्मेशन देखने को मिल रहा है। यहां पे potential energy से energy जो है वो kinetic energy में चेंज हो रही है पूरी की पूरी, लेकिन total mechanical energy is conserved और उसकी वैल्यू जो है वो एमजीएच के बराबर जो है वो होने वाली है। स्कूल के ऊपर इस तरह से जो है एक डेरिवेशन के ऊपर जो है वो क्वेश्चंस पूछ लेते हैं, तो ये सारा जो है वो आप नोट कर लिया। मैं जूम करके चल रहा हूं, आपको जो है ये फंडा क्लियर है। बाकी नेक्स्ट स्लाइड के अंदर जो है वो मैं आपने मैंने लिखा हुआ है ये सारा जो है वो मैं आपको शो कर देता हूं, स्क्रीनशॉट्स उसके जो है वो आप ले लो, ठीक है। तो ये मैंने energy एट डायग्राम आपने बना लिया, ठीक है। तो ये नोट कर लो एक बार आप, ये ए पॉइंट से है, ठीक है, ये ए पॉइंट से लेके यहां तक का स्क्रीनशॉट ले लिया, ठीक है। उसके बाद इसके आगे जो है वो मैं आ, ये बी पॉइंट की energy जो है वो यहाँ पे बी पॉइंट का जो है वो मुझे लगता है आपका हो गया। ये बी पॉइंट की energy जो है वो निकल गई जो मैंने आपको निकाल के बताई थी। उसके बाद जो है ये हम लोगों ने यहाँ पे इसने सी पॉइंट का जो है वो शायद नहीं निकाला, वो मैंने आपको दूसरा मैनुअली जो है वो शो कर दिया था अभी, ठीक है। तो ये सी पॉइंट की energy मुझे लगता है आ, शायद ये आपने नोट कर ली होगी, नहीं तो वीडियो रिवर्स करके जो है वो देख लेना। मैं जूम करके चल रहा हूँ बड़ा जी, law of conservation of energy जो है वो आपको क्लियर है।